अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको एक बार फिर दिखाने लगा हूँ, थोड़ा सा समझाने की कोशिश करूँगा। अगर मेरे समझाने में कोई कमी है तो मुझे ज़रूर कमेंट में पास कीजिएगा कि shazim भाई ये इस तरह नहीं इस तरह होता है। अभी जो एक कंपनी ने लगाया हुआ है पाँच किलो वाट solar plates लगाई हुई है, पाँच किलो वाट का हाइब्रिड है इनवेरेक्स कंपनी का, नाइट्रोक्स का। तो ये अभी आप जो देख रहे हैं लाइनिंग में सोलर से जो आ रहा है two point seventy four kilo watt solar से आ रहा है और ग्रिड में जो वापस जा रहा है two point thirty five kilo watt वापडा को वापस जा रहा है। बैटरियाँ इनकी फुल हो चुकी हैं, तकरीबन zero point zero three percent batteries में जा रहा है, zero point zero five house में इस्तेमाल हो रहा है। यानी कि इस वक्त सुबह का वक्त है, टाइम आपके सामने आ रहा है, सवा दस बजे का टाइम है, घर पर कोई भी नहीं है, तो इस वजह से कोई लाइट कोई एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं जल रही, जो दो चार लाइटें होंगी वही ऑन होंगी बस। तो इसकी वजह से आप ये देखें कि सोलर से जितना करंट ऊपर से नीचे आ रहा है, थोड़ा सा लाइन लॉस हुआ है, कुछ घर में और बैटरी में यूज़ हो गया है, बाकी का वापडा पे वापस चला गया है। तो मेरी हर इंस्टॉलर से यही गुजारिश है कि क्लाइंट को हर चीज़ जेन्युइन जेन्युइन बताए, ना कि उनको गुमराह किया जाए। पाँच किलो वाट आप लगा रहे हो तो उनको बताओ यार चार किलो वाट या साढ़े तीन किलो वाट ऊपर से आएगा, वन किलो वाट लाइन लॉस या प्लेटों की कमी आएगी या धूप की कमी की वजह से बिजली कम बनेगी, ये ज़रूर बताएं आप। तो अक्सर इंस्टॉलर ऐसी चीज़ें छुपा लेते हैं। पाँच किलो वाट के बजाय आपके सामने ही है two point seventy eight kilo watt आ रहा है, यानी कि दो किलो वाट सवा दो किलो वाट अल्लाह हाफिज़ हो गया है पहले। और इस वक्त बड़ी करारी धूप है, बेहतरीन है सुबह, बेशक सुबह का वक्त है, साढ़े दस बजे का टाइम है, सवा दस का, तो इस वक्त इसको अच्छी परफॉर्मेंस देनी चाहिए थी। मैक्सिमम तीन किलो वाट कर देगा, साढ़े तीन किलो वाट कर देगा, चार किलो वाट पर भी पूरा नहीं गया ये। तो हमेशा याद रखिएगा सोलर प्लेटें जितना हाइब्रिड है उससे वन किलो वाट एक्स्ट्रा ही लगवाएं, क्योंकि इसमें ऑप्शन दी हुई होती है। अगर पाँच किलो वाट का है तो छः किलो वाट के हम solar plates लगा सकते हैं। तो जिन दोस्तों को इन चीज़ों का नहीं पता वो मेरे दिए गए कॉन्टैक्ट पर ज़रूर राब्ता करें। मैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ जितनी मेरी नॉलेज है मैं तमाम दोस्तों को अपनी नॉलेज शेयर करने की कोशिश करूँगा।
और जिन लोगों को, जिन लोगों ने ये सोलर लगवा चुके हुए हैं, अगर उनके सोलर्स में किसी किस्म की कोई कमी आ रही है, कोई फॉल्ट आ रहे हैं तो मेरे नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। लाहौर शहर रिंग रोड के अंदर अंदर विजिट चार्जेस मेरे बहुत कम हैं और ऑटो स्टेशन के जो चार्जेस हैं वो ट्रैवलिंग के हिसाब से हैं। इन नेक्स्ट वीडियो में आपको इसका पूरा डिस्प्ले समझाया जाएगा। अल्लाह हाफिज़।